कह रहा out of the following function representing motion of a particle which represent SHM. जब हम लोग SHM पे जाते हैं तो SHM की कंडीशन समझते हैं, ठीक है, SHM, ठीक है। SHM की कंडीशन तो पहली बात तो ये है पीरियोडिक होना चाहिए, और पीरियोडिक तो होगा ही। दूसरा जो इसका एक्सेलरेशन है वो directly proportional to minus x, कोई वाई लेता है तो माइनस वाई, मतलब इसको हम लोग डिस्प्लेसमेंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं जी? डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। मतलब acceleration of a particle doing SHM, जो पार्टिकल हमारा SHM कर रहा है वो उसका एक्सेलरेशन डिस्प्लेसमेंट की निगेटिव डायरेक्शन के हमेशा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। इसका मतलब ये कि जो एक्सेलरेशन होगा it always towards the mean position, हमेशा मीन पोजीशन की ओर लगेगा। पीरियोडिक का मतलब, अ, समझ ही रहे होगे कि नॉर्मल है, ठीक है, ये ध्यान रखे रहना, ठीक है। तो जो SHM होगा तो दीदी एक कंडीशन याद करिए, जो SHM है वो पीरियोडिक होगा, कुछ भी नहीं सोचना है। लेकिन जो पीरियोडिक है आप सोचो SHM हो जाए तो ये जरूरी नहीं है। अर्थ के चारों ओर मून चक्कर लगाता है हमारा, तो पीरियोडिक तो है लेकिन SHM नहीं कर रहा है। यानी SHM के साथ साथ इसका मीनिंग भी समझना है क्या, कि टू एंड फ्रो मोशन होना चाहिए, टू एंड फ्रो मोशन, समझे कि नहीं? टू एंड फ्रो मोशन का मतलब क्या है जी, कि यहाँ पर मीन पोजीशन है, यहाँ पर एक्सट्रीम पोजीशन है और यहाँ पे भी एक्सट्रीम पोजीशन है, ठीक है। मतलब इस तरीके का मोशन हो, टू एंड फ्रो, इस तरीके से, ऐसे ऐसे, समझे कि नहीं? मतलब ऐसे ऐसे वाइब्रेट्स हो, यहाँ पर ऑसिलेट्स हो, उसको बोलते हैं to and fro motion, simple सी बात है। अब इस क्वेश्चन में हमें समझना है कि ऐसे कंडीशंस को कौन फुलफिल कर रहा है। और जब आप सिलेबस जब पढ़ना शुरू करते हैं तो उसमें क्या-क्या पढ़ते हैं आप? SHM में, अ, साइन शेड्यूल, अ, साइन और कॉस में दो SHM पढ़ते हैं। आप पढ़ते हैं y equal to A sine omega t, ये SHM है। Y इक्वल टू कोई x लेते हैं, x भी ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, a cos omega t। अब इसमें मत समझना, ये दोनों SHM के डिस्प्लेसमेंट का इक्वेशंस है, x और y में कंफ्यूज नहीं होना है, मैं आगे बता दूंगा। इसका मतलब है साइन जीरो की वैल्यू जीरो है, the particle starts from the mean position. यहाँ पर t की वैल्यू जीरो रखेंगे तो cos जीरो की वैल्यू वन हो गया। The particle start SHM from extreme position, बस इतना सा डिफरेंस है, मीनिंग सेम है। बच्चे उसमें एक्स वाई लगा के परेशान रहते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं सोचना है। अगर कोई कंफ्यूजन होता है तो मुझे बताना है, ठीक है। अब चलते हैं, अब देखिए, अब इसमें क्या है, फर्स्ट वाला पॉइंट, फर्स्ट वाला पॉइंट जो है हमारे पास क्या है, y इक्वल टू है sine omega t minus cos omega t. एक तो इसका तरीका है कि आप इसे इस टर्म में कन्वर्ट करे अगर हो जाता है तो SHM है, अगर नहीं होता है तो समझ लीजिए कि ये SHM नहीं कर रहा है। और जो SHM करेगा तो उसका टाइम पीरियड निकालना अभी मैं बता दूँ। जैसे अगर इसका आपको टाइम पीरियड निकालना है या इसका टाइम पीरियड निकालना है तो आप टी लेंगे, यहाँ टू पाई रखेंगे, यहाँ ओमेगा है तो ओमेगा से डिवाइड कर देंगे, है ना। हो सकता है यहाँ ओमेगा के जगह कुछ वैल्यू दिया हो, वो वाली वैल्यू यहाँ रख देंगे। हो सकता है यहाँ पर थ्री ओमेगा मेंशन है तो आपको लगे सिर्फ ओमेगा लेना है, ऐसा नहीं है। थ्री ओमेगा लिखा रहेगा तो यहाँ थ्री ओमेगा कर देना है, बिल्कुल जल्दीबाजी नहीं करना है, ठीक है। तो फिलहाल इसके दो तरीके हैं, समझे कि नहीं। या तो आप एक्सेलरेशन निकालने का आपके पास तरीका होगा कि आप एक बार डिफ्रेंशिएट करें फिर उसे दोबारा डिफ्रेंशिएट करें। जब उसे दोबारा डिफ्रेंशिएट करेंगे तो अगर इस कंडीशन को फुलफिल कर रहा है, नेगेटिव साइन ऑफ डिस्प्लेसमेंट आ रहा है, तब तो सही है, अदरवाइज वो SHM नहीं कर रहा है, ठीक है। तो इसमें SHM तो which of the following represent, और ये सारे एग्जाम्पल अगर आप देखेंगे ढूंढेंगे तो कहाँ मिलेगा जी, एनसीईआरटी में सारे एग्जाम्पल्स अवेलेबल है, ठीक है, ये एग्जाम्पल में ही अवेलेबल है। चलते हैं, तो इसको अगर आपको सॉल्व करना हो तो डायरेक्ट मैथ के तरीके से अगर हम लगाएँगे तो एक चीज ध्यान रखे रहिएगा, इसे लिख सकते हैं हम लोग, इक्वल कर लेते हैं, इसमें रूट टू ऐसे ले लीजिए और यहाँ पे लिख सकते हैं वन बाई रूट टू, ये हो जाएगा हमारा sine omega t minus one by root two cos omega t. अभी मैं कुछ कहूँगा आपको याद करने के लिए, याद करिएगा। इसको लिख सकते हैं हम लोग क्या जी, साइन ओमेगा टी पहले लिख लीजिए, और ये किसका होता है, कॉस 45 की वैल्यू होता है, यानी cos pi by four minus sine A cos B, फिर cos A cos omega t sine pi by four. मेरी बात से सहमत हो कि नहीं? अब एक फॉर्मूला होता है sine A cos B minus cos A sine B, ये होता है साइन ए माइनस बी, तो ये हो जाएगा हमारा root two sine omega t minus pi by four. मेरी बात से सहमत हो? तो ये वाई हो गया। हो सकता है सिर्फ यही पहला वाला पार्ट दे के उसका एम्पलीट्यूड पूछ ले, तो आप इसे कंपैरिजन कर सकते हैं किससे, y equal to A sine omega t से। ए की वैल्यू कितना है, रूट टू। फिलहाल यहाँ SHM की बात कर रहा है, यहाँ टाइम पीरियड कितना हो जाएगा, t equal to two pi upon omega हो जाएगा। ये माइनस पाई बाई टू क्या है जी, ये फेज बता रहा है कि ये पार्टिकल t equal to zero पे कहाँ पर है। जैसे टाइम की वैल्यू जीरो पुट करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, sine minus pi by two, उसकी वैल्यू कैलकुलेट करेंगे, सॉल्व करेंगे, फिर आएगा y की वैल्यू आएगा, ठीक है। यानी t के डिफरेंट डिफरेंट पोजीशन पे y का क्या वैल्यू आ रहा है उसमें इन्वॉल्वमेंट इसका भी है। ये इनिशियल फेज को डिस्कस कर रहा है ना, ये समझ में आ गया। एग्जैक्ट ऐसा बन रहा है, एग्जैक्ट साइन ओमेगा टी हो या एग्जैक्ट कॉस ओमेगा टी में बन रहा तो वो हंड्रेड परसेंट SHM है, क्योंकि ये डेफिनेशन है, ठीक है। साइनसॉइडल में साइन और कॉस दोनों फॉर्मेट में पढ़ते हैं, यानी ये SHM कर रहा है।
हो सकता है कोई क्वेश्चन इतना लेंदी आ जाए इस बार भी, ये SHM कर रहा है। उसके बाद देखना है कि वन जो है हमारा ए पार्ट में है, उसके बाद बी पार्ट में नहीं है तो बी गलत हो गया, मेरी बात से सहमत हो। उसके बाद दिया है हमारा डी में, सारे पार्ट चेक करेंगे तो अच्छा खासा टाइम लगेगा, वैसे आपको बेसिक फंडामेंटल है, आइडिया होगा। अब एक चीज समझ सकते हैं आप, क्या जी, कि इसमें जो है ये देखो तीसरा वाला, तीसरा वाला, तीसरा वाला किससे मैच कर रहा है, कॉस से डायरेक्ट मैच कर रहा है। ये है y equal to five cos, ठीक है, three pi by four minus three omega t. ये थ्री ओमेगा टी उधर लिखा हो इधर लिखा हो उससे मुझे कोई लेना देना नहीं है, आप इसे कन्वर्जन आराम से कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ये मतलब आप इसको इधर भी लिख सकते हैं, कॉस माइनस थीटा क्या होता है, आपको मैं थोड़ा सा मैथ बताऊं, आपको बस मैं जैसे नीट के में बता रहा हूं वैसे करिए। कॉस माइनस थीटा अगर हो तो भी इसे आप लिख सकते हैं कॉस थीटा, ये मैथ का है पोर्शन है, मेरी बात समझे। कॉस माइनस थीटा भी कॉस थीटा होता है, लेकिन ये sine minus theta minus sine theta होता है। तो इतना मैथ मत सीखिए, हो सकता है आपको नहीं आता। अगर इतनी मैथ सीखनी है तो मैं मैथमेटिक्स के ऑलरेडी एकदम जीरो से टॉप लेवल तक पढ़ाया हूँ, लगभग नौ लेक्चर होंगे उसमें, आप उसे स्पीड में करके देख सकते हैं। अगर वो उतनी मैथ आती है तो फिजिक्स मेंस एडवांस या नीट किसी भी फिजिक्स में मैथ की वजह से कोई दिक्कत नहीं होगा, इतना मैथ पढ़ाया हूँ, ठीक है। इसको कन्वर्जन करना चाहें तो कन्वर्ट सकते हैं, लेकिन मेरा मानना यह है कि ये कॉस का फंक्शन बना कि नहीं, तो ये भी SHM करेगा भैया, सीधी सी बात। मेरी बात से सहमत हो कि नहीं, ये भी SHM करेगा। अच्छा, मैंने कहा कि यहाँ से कंपेयर करेंगे तो ये तो इसका एम्पलीट्यूड बताएगा, इसका टाइम पीरियड मैंने निकालने के लिए बताया था कि टू पाई लेना है और नीचे ये टी के जगह कितना है, टी का कोफिशिएंट थ्री ओमेगा, अब ओमेगा नहीं रखेंगे, थ्री ओमेगा रखेंगे, ये इसका टाइम पीरियड हो सकता अगले क्वेश्चन में सिर्फ टाइम पीरियड ही पूछ ले तो पता चले आप कंफ्यूज हो रहे सर ये क्या हो गया। टी का जो कोफिशिएंट होता है two pi upon three omega करते हैं तो वो उस SHM का टाइम पीरियड आता है। यानी अब इस तरह से आंसर सर्च करने का प्रयास करो। पहला तो हमारा इसमें ओनली फर्स्ट है तो ये सीधे सीधे अब देखो मिल जाएगा ओनली फर्स्ट, गलत हो गया। इसमें only first and second, only first, लेकिन थर्ड भी तो आ रहा, तो यानी डी भी गलत हो गया, क्योंकि सेकंड हो सकता सही हो, मुझे मतलब नहीं है, लेकिन इसे कह रहा कि ओनली फर्स्ट एंड सेकंड, लेकिन थर्ड भी तो है, थर्ड इसमें नहीं है तो गलत हो गया। इसमें कह रहा only four does not SHM, ठीक है भैया, ये कह रहा कि फोर्थ वाला सिर्फ SHM नहीं करेगा और बाकी सब करेगा। यानी इसके कहने का मतलब ये है कि ये वाला SHM नहीं कर रहा है तो साफ साफ दिख रहा है SHM नहीं कर रहा, लेकिन आपको इसको भी चेक करना पड़ेगा। मेरी बात से सहमत हो तो आप इसे, यानी ये ऐसा क्वेश्चन बनाए हैं, कब का है जी, ग्यारह का। जब तक सारे ऑप्शन अगर आपको नहीं आता हो तब तक आप नहीं लगा सकते हो। देख रहे हो, हमने सोचा काम हो जाएगा, नहीं हुआ। यानी आपको साइन ओमे साइन की पावर थ्री ओमेगा टी को पता करना पड़ेगा कि ये SHM कर रहा है या नहीं कर रहा है, ठीक है। अगर ये वैसे भी बता दूं, ये साइन और कॉस का फंक्शन नहीं है। इसको जब कन्वर्जन करेंगे तो ये SHM नहीं करेगा, यानी इसका मतलब ये भी SHM नहीं करेगा, तो SHM कौन करेगा, फर्स्ट और, फर्स्ट वाला कर रहा है और थर्ड वाला, यानी सी ऑप्शन करेक्ट है।